पूर्व मुखे मंत्री जी जो अब नेता प्रतिपक्ष है वो बोखलाहट में है और बहुत जल्दी में है इस तरीके की बियान बाजी करना एक मंजे हुए खिलाडी को शुबा नहीं देता है मुखे मंत्री सबी जो बहुत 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 प्लाज मुख़ूर के समी लोगों को बहुत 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 नई साल की शुपकाम नहीं साल के साथ कॉंगरेस पार्टी की सरकार का आगास हो रहा है और नई सरकार की विधायकों की जो शपत है वो सभी चुनवे हुए विधायकों की शपत जो है वो विधान सवा में उने जा रही है शीत कालिन सत्र है और जो हमारे प्रदेश के माननिया नव निर्वाचित मुख्यमंत्री है ठाकूर सुपवेंदर सिंग सुखु जी उनके नितित्वम है और हमारी पाटी की प्रदेश अज healthy अगरेसर है और साथ ही साथ जिस तरीके से हिमाचिल प्रदेश को देश का सर्ष़रेश्ष राज्य जो पहले भी कई वाप्टंडों में रहा है वापिस उसी स्तान पर हिमाचिल प्रदेश को लिजाने के लिए हम सब मिलकर कारे करेंगे जो हमारी नेत्री हैं श्रीमती सोनिया गांदी जी हमारे राश्क्र अधेक्ष मलिका जुन खरगे जी राहूल जी प्रेंका जी उनके निर्तित्वम है हमारे मुखे मंत्री जी के निर्तित्वम है हम सब कंग्रिस पार्टी का विधायक दल और अगामी जब अभी सरकार का भी expansion होगा उसमें हम सब मिलकर सरकार को और सरकार के माध्यम से हिमाचल प्रदेश को नई उन्चाईउं पे ले जाने के लिए हर संबब प्रियास करेंगे और जो भी वादे हमने चुनावों में किये है उनको यथायत जो है वो समय रहते हुए बजट के माध्यम से और कैमिनेट के माध्यम से उनको पुरा किया जाएगा पूर्व मुखे मंत्री जी जो अब नेता प्रतिपक्ष है वो बोखलाहट में है और बहुत जल्दी में है अभी तो हमारी सरकार का expansion भी नहीं हुआ है मुझे लगता है इस समय इस तरीके की ब्यान बाजी करना एक मंजे हुए खिलाडी को शुबा नहीं देता है मुखे मंत्री जी जो पूर्व मुखे मंत्री है वो पांच साल प्रदेश के मुखे मंत्री रहे हैं पान साल में उनका हवाई अड़ा तो आज तक मंडी में बना नहीं तो वो हमको जल्दी का पाथ ना पढ़ाएं समय रहते हुए सब चीजें पूरी होगी OPS मुखे मंतरी जीने शरी सुख्विंदर सिंग सुख्वु जीने कह दिया है कि पहली cabinet meeting में old pension scheme की भाली होगी तो होगी और उसके लावा भी जितने भी और वादे जो बाते हमने करी है जो चुनावों के समय में भी हुई है उसके लावा भी जो Congress Party के guarantees है उसको हम चरनवत तरीके से पूरा करेंगे ये हमारा वादा है और इसको हम निश्चत तोर से प्रदेश के अंदर पूरा करेंगे